अस्सलाम अलेकूम मैं हूँ मारू खेदर और आप देख रहे हैं हेल्दी हर्ट्स बारा मसालों की सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं पुदीनी और पड़ी इलाइजी के हवाले से जानेंगे अपने किचिन में छिपे खाजाने से इन दो मसालों के फाइदे और बेहतरीन इस्तमाल दुचने शुरू करते हैं पुदीनी जी से इंग्लिश में मिंट कहा जाता है एक मशूर हरपल पौदा है पुदीनी का इस्तमाल खुराग दवाई और मुक्तलिफ खुरागें तयार करने में किया जाता है ये एक खुश्बुदार पौदा है जिसमें कई मुफीद अजसा पाई जाते हैं सर्दियां आ चुकी हैं और हम में से ज्यादा तर अफराद इस मौसम में सिर्फ गरम चीज़ें खाने पर ही जोर देते हैं लेकिन याद रहे कि पौदीने में ठंडक पैदा करने वाले अजसा सर्दियों में बहतरीन तरीके से काम करते हैं और जिसम को फाइदा पहुचाते हैं इसके लावा इनका गरमियों में इस्तमाल भी मुफीद है यानि इसे हर मौसम में इस्तमाल किया जा सकता है पौदीने इंफ्लेमिशन कम करने में मदद काम करता है और अजलाती जोड़ों के दर्द और दीगर अमराज में आराम पहुचाता है पौदीने एंटी आकसीडेंट्स का भी तरीन सोर्स तस्रीम किया जाता है और इसका इस्तमाल जिसम में मौजूद जहरीले और नामुनासिब अच्ज़ा को खतम करके सिहत को बहतर बनाता है इसके इलावा पौदीने का इस्तमाल इंसानी जिसम में मौजूद को भी साफ करता है और इसकी गर्दिश को बढ़ाने में मौबनात पराहम करता है पौदीने का इस्तमाल इंसान के पूरे जिसम पर अपने असरा चोड़ता है यहां तक के दिमागी तबज्जों में भी बेहतरी पैदा करता है पौदीने को मुक्तलिफ खानों में शामल करने के साथ सब इसकी चटनी भी इस्तमाल की जाती है और बाज़ा फ्राजचाई के जरीए भी इसके अफादियत अपने अंदर सम होते हैं पौदीने का इस्तमाल खाना हादम करने में भी मददकार साबित होता है और इससे जुड़े मसाइल को भी हल कर देता है बड़ी इलाइची एक खुश्बडार मसाला है जो अमूमी तोर पर हमारे घरों में खाने को जाकरदार बनाने के लिए इस्तमाल किया जाता है इसके लावार इल्मिहिक्पत में बड़ी इलाइची को एक तिबी मसाला भी कहा जाता है जिसमें मौझूद मुख्तलिफ केमिकल्स इंसान को तंदरुस रखने में मावन होते हैं बड़ी लाइची के इस्तमाल के बड़े फाइदे हैं बड़ी लाइची निजामिक इन हिजाम को बेहतर बनाकर कैस और कपस का खात्मा करती है शूगर के मरीज़ों के लिए बड़ी लाइची के इस्तमाल नहायत मुझीद है क्यूंके बड़ी लाइची जिसमें शूगर लाइवर को कंट्रोल करने में मदद देती है इसके इलावा बड़ी इलाइची में शामिर अजसा दिल की सहत को बेतर बनाकर कल्बी बिमारियों के खतरात को भी घटाते हैं अगर आप अपना बजन कम करना चाहते हैं तो बड़ी इलाइची को जीरे के साथ मिलाकर इस्तमाल करें क्योंकि इसके असराद बगेर किसी साइड इफेक्ट अपना जादू दिखा सकते हैं बड़ी इलाइची के तेल को अगर दूद में मिलाकर इस्तमाल किया जाए तो ये सीने में उटने वाले दर्द को कम करने में मददकार साबित होता है बड़ी इलाइची में मौझूद एंटी बैक्टेरियल अनासिर जख्मों की भराई में मावन साबित होते हैं इसके इलावा साइनिसिस के मरीजों के लिए बड़ी इलाइची के इस्तमाल फाइदे मन्द है अपनी रोजमरा के खुराख में इन मसालों का मनासिब और मतनासिब इस्तमाल के कीनी बनाकर आप अपने जिसम को पेशगी मिमालियों से बचा सकते हैं आज के लिए इतना ही 12 मसालों की अगली किस्ति साथ जल्द हाजिर होंगे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताके आपको हमारी मालूमाती वीडियो मौसूल होती रहें खुश रहें खुशियां बाटें अपनी और अपने अजीज और अखारिक की सेह का खया लगए